Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र Agra University से है उसके लिए हम लेके आए हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चन। तो मैं जो भी 2022 का पेपर देने वाला है छात्र BSc 1st semester में है, जूलॉजी के पेपर को लेके आए, ये आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस ला सकते हैं। मैं आपसे वादा करता हूँ ये क्वेश्चन 20 से 25 क्वेश्चन के बीच में होंगे और आपके यूनिवर्सिटी में 17 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मतलब 17 क्वेश्चन करना है जो 75 नंबर के होंगे, जिसमें से 10 क्वेश्चन आपके वेरी शॉर्ट होंगे और 5 क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन होंगे और बाकी 2 क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन होंगे। इतने क्वेश्चन आपको करना है जो 75 नंबर के होंगे। तो सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। और मैं इन सारे जो आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2022 में आने वाले, इनके मैंने नोट्स बनाकर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, चाहिए कर लीजिए और चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा, मैं आपसे वादा कर सकता हूँ। देखो यहाँ दे रखा है प्लाज्मा झिल्ली, पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। आपके पास नोट्स, बुक, गेस्ट पेपर जो भी आपने मार्केट से ले रखा है उससे भी तैयारी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। यहाँ बोला गया है देखिए ध्यान से कि प्लाज्मा, देखो प्लाज्मा झिल्ली की परासंरचना के बारे में देख लेंगे और रासायनिक संगठन उनके कार्य के बारे में देखेंगे। मतलब प्लाज्मा जो झिल्ली है, ये प्लाज्मा झिल्ली को हम कला भी बोला जाता है, प्लाज्मा कला भी के नाम से आ सकती है आपको, ठीक है। इसे हम प्लाज्मा मेंबर भी बोलते हैं, ठीक है। अब उसके बारे में आप केमिकल उसमें फंक्शन क्या होते हैं ये सब कहाँ से आपको देखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के परासंरचना उनके कार्य के बारे में आप याद करेंगे। मतलब कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जो कार्य होता है वो क्या होता है, कोशिका संलयन क्या है, कोशिका के कण के बारे में आप याद करेंगे। Golgi complex is most important है, उसके कार्य के बारे में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट की बात करेंगे इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोश का अंतर्ग्रहण क्या होता है, कोश का बहाक्षेपण क्या होता है, आप इसके बारे में याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है प्रोटीन के जो टारगेटिंग और कह सकते हैं सॉर्टिंग होता है, टारगेटिंग सॉर्टिंग, इनके बारे में याद कर लेंगे, ठीक है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, हो सके तो पढ़ लेना वरना कोई दिक्कत नहीं है। आ, उसके बाद में अंतर्जैविक जलिका के कार्य क्या होते हैं, एंडोप्लाज्मिक मैं ऊपर दे चुका हूँ, इसको देखने की जरूरत नहीं है। अंतर जो परिद्रव्य जलिका होती है उसको ही एक एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोला जाता है, ठीक है, वही बात है। और मोजेल मॉडल के बारे में याद कर लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, फ्लूइड का मोजेल मॉडल के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करेंगे माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना और उनके कार्य के बारे में। राइबोसोम क्या होता है, उसकी परासंरचना, उसके कार्य के बारे में, ठीक है, उसके बाकी यहाँ छोड़ देना। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका शोषण के बारे में याद कर लेना है। और, और सेंट्रियोल क्या होता है इसको छोड़ दीजिएगा। और देखो पैरोक्सिमम क्या होता है इसके बारे में देख लेना, और माइक्रोफिलामेंट इसके बारे में याद कर लेना है, माइक्रोट्यूबल इसके बारे में देख लेंगे। और इसके बाद में फिलामेंट के बारे में, इंटर जो मीडिएट फिलामेंट होता है इसके बारे में पढ़ लेना थोड़ा सा, कोई ज़्यादा नहीं है। उसके बाद में आता है केंद्रक, केंद्रक की संरचना के बारे में और उनके संयोजन के कार्य क्या होते हैं, कार्य क्या है, केंद्रक क्या है, न्यूक्लियस क्या है, उसके बारे में याद करेंगे। गुणसूत्र मोस्ट इंपोर्टेंट है, उसके बारे में देख लेना। डीएनए रासायनिक संगठन जैविक महत्व के बारे में याद करेंगे डीएनए के, ठीक है। पॉली पॉली कह सकते हैं पॉली जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड होता है श्रृंखला जिसे हम डीएनए बोला जाता है, डीएनए पॉलीन्यूक्लियोटाइड ठीक होती है, तो वो आप याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में व्हाट्सएप क्रिक ने डीएनए मॉडल दिया था, उसके बारे में पढ़ लेंगे, वहीं आपको डीएनए संरचना देखने को मिलेगी, डीएनए आरएनए में अंतर देख लेंगे। और टीआरएनए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हिस्टोन क्या होता है, उसके कार्य क्या होते हैं, इसके बारे में छोड़ देना है, ठीक है, न्यूक्लियर सेल को छोड़ देना। उसके बाद में आ जाता है जो आप इसको चाहो तो पढ़ सकते हो, जैक स्टेप जो होता है पैथवे, इसके बारे में पढ़ सकते हो, इसको याद कर लेना एक बार। और अर्धसूत्री और समसूत्री मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट पर लिखाना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कोशिका विभाजन में अंतर महत्व उनके बारे में बहुत ज़्यादा। कोशिका चक्र क्या होता है इसके बारे में पढ़ लेना है, एपोक्सिम इसको छोड़ देना है। और जी पी याद रखना, जी जी पी सी आर क्या होता है इसके बारे में पढ़ लेना है। केंद्रक विभाजन क्या होता है इसके बारे में पढ़ लेना है। द्विसंकर क्रॉस के बारे में पढ़ लेना है। मेंडल के अनुवंशिक नियम के बारे में पढ़ लेना है। लिंग निर्धारण किस प्रकार से होता है ये पढ़ लेंगे। लिंग निर्धारण देखो, लिंग निर्धारण और लिंग विभेदन में अंतर क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। अपूर्ण प्रभवता का परिभाषा के बारे में याद करके जाना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। एक जीन प्रभाव क्या होता है इसको पढ़ लेंगे। जीन संतुलन सिद्धांत क्या होता है, बैलेंस जीन बैलेंस थ्योरी के बारे में पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेंडलीज की जो व्युत्पत्ति हुई थी वो कैसे हुई थी, ठीक है। जीन अन्योन्य क्रियाओं के बारे में पढ़ लेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। आरएच फैक्टर जो होते हैं रुधिर के, उसके बारे में पढ़ लेना है। ब्लड ग्रुप जो होता है ए ए बी चार ग्रुप होते हैं, उनके बारे में सबको याद कर लेंगे। कोशिका द्रव्य संगम इसको छोड़ देना है। और देखो ये आता है जो कह सकते हैं जिमोनिक जिमोनिक जो ई प्रिंटिंग होता है उस पर टिप्पणी लिखने के लिए पूछता है, इसको पढ़ लेना है, इसको छोड़ दीजिएगा। और देखो सूत्री विभाजन व्युत्पन्न, देखो यह तो है एक सूत्री व्युत्पन्न क्या होता है, उसके प्रकार कितने होते हैं, लिंग सहलग्न वंशागत क्या है, उनके लक्षण के बारे में आप याद करेंगे। ऑटोसोम का लिंग गुणसूत्र संबंधी विकार के बारे में याद करेंगे, उनके रोगों के बारे में याद करेंगे। डाउन सिंड्रोम क्या होता है, वर्धानता क्या होती है, हीमोफीलिया क्या होती है, इसके बारे में आप याद करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो परिजीवता पर टिप्पणी लिखिए, परिजीवता पर टिप्पणी के बारे में आप याद करके जाएंगे, उसके प्रकार और पीपीएलओ क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। देखो मैंने बताया था ग्राम नेगेटिव ग्राम पॉजिटिव जो बैक्टीरिया होता है उसके बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, और बैक्टीरियल देह भित्ति क्या होती है इसके बारे में पढ़ लेना है, कोशिका की सेल वॉल क्या होती है। उसके बाद में इसको छोड़ देना है। ये मलेरिया के बारे में, फिलपाव रोग क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। TMB virus is most important है, इसको पढ़ेंगे। और साथ ही साथ आप देखेंगे जो बैक्टीरिया के समान गुण की संरचना के बारे में याद कर लेना है। बाकी आप ट्रोपोसोमा के बारे में पढ़ें तो पढ़ लेना, क्योंकि संरचना साइकिल के बारे में बस इतना ही क्वेश्चन पढ़ना है। प्लांट एनिमल और प्लांट वायरस के बारे में पढ़ेंगे। 2022 में आने वाले ये क्वेश्चन थे, आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस पचासी परसेंट आप प्लस देखने को मिलेगा पेपर में। यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला, इन क्वेश्चन को ही पढ़ लेना। हमारे नोट्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं, इनकी वीडियो को बहुत ज़्यादा हम प्रोवाइड करा रहे हैं अब तक। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching video, bye bye.